नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्वेता रंजन। हमारे कार्यक्रम का मकसद होता है कि समाज में जो कुछ भी घटित हो रहा है, अनुचित हो रहा है, उसके लिए हम आवाज़ उठाएं और आपकी आवाज़ जब हमारी आवाज़ के साथ मिलती है, आपका साथ मिलता है, तो हमारी आवाज़ और बुलंद होती है और जहां तक सत्ता में बैठे लोगों तक हमारी आवाज़ पहुंचनी चाहिए उसकी हमारी लगातार कोशिश रहती है। तो इसलिए सबसे पहले तो मैं आपसे अनुरोध करूंगी कि अगर आपने हमारे चैनल को अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और बेल बटन भी दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे जब भी हम लाइव जाएं, आपके लिए कोई कार्यक्रम लेकर आएं। तो आज का जो हमारा मुद्दा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुप्पी। हमारे प्रधानमंत्री छप्पन इंच का सीना रखते हैं, देश विदेश में लगातार सैर करते हैं और एक बहुत ही ताकतवर प्रधानमंत्री के रूप में उनकी छवि है। देश में भी उनकी जो छवि है वो कहिए कि उनके बराबर, उनके कद का अभी कोई और नेता दिखाई नहीं देता। लेकिन ये बलशाली प्रधानमंत्री जब चुप्पी धर लेते हैं, यानी जब मौन धर लेते हैं, तो कई सवाल खड़े होने लगते हैं। और अक्सर ऐसे मुद्दों पर जो समाज में विभाजन लाने का काम करता है, जो समाज में कहिए गलत हो रहा होता है, धर्मों के बीच दीवार खींची जा रही होती है, तो अक्सर देखा जाता है कि प्रधानमंत्री जो हैं वो चुप हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? और इससे लेकर समाज में कई ऐसे वर्ग हैं जो आहत हो जाते हैं। कई लोगों ने बीते दिनों हमने देखा कि नौ दिनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दो चिट्ठी लिखी गई है। नौ दिनों में दो चिट्ठी। पहली चिट्ठी जो उनको लिखी गई थी वो पांच पूर्व सेना प्रमुख समेत सौ लोगों ने मिलकर चिट्ठी लिखी थी और कहा था कि प्रधानमंत्री को जो समाज में घटित हो रहा है, धर्म के नाम पर दंगे या हिंसा या इन चीज़ों को बढ़ावा दिया जा रहा है, उस पर अपनी आवाज़ रखें, अपनी राय रखें, कुछ कहें। देश के प्रधानमंत्री हैं, देश का हर वर्ग, समाज का हर वर्ग, इस देश का हर हिस्सा उनके जद में आता है, उनके अंडर आता है। फिर ये अलग-अलग हिस्सों में प्रधानमंत्री कैसे राज्यों के आधार पर बांट देते हैं। जिस तरह से प्रधानमंत्री ने बीते दिनों पंजाब में जाकर ये बात कह दी कि thank you कहिएगा, मैं जिंदा लौट आया, उस पर भी सवाल उठ गए हैं कि आखिर पंजाब भी उनके देश का ही हिस्सा है और क्या उन्होंने पंजाब और पंजाबियत पर और उनके इरादों पर सवाल खड़े कर दिए हैं। अब दूसरी चिट्ठी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखी गई है, वो चिट्ठी लिखी गई है आईआईएम स्टूडेंट्स और उनके फैकल्टी मेंबर्स ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी है और चिट्ठी में कहा है कि आपकी चुप्पी नफरत भरी आवाज़ों को बढ़ावा देती है, देश में डर की भावना है और आपको बोलना चाहिए। ये आईआईएम के स्टूडेंट्स ने लिखा है।
ये चिट्ठी मैं आपको ये चिट्ठी पढ़कर सुनाऊं, लेकिन उससे पहले ये एक खुली चिट्ठी है और Hate speech और जाति आधारित हिंसा पर जो पीएम ने मौन धारण किया है, नहीं बोलते हैं, जिस तरह से haridwar में जो हुआ, dharma sansad हुआ, तीन दिन की सभा की गई और वहां पर जिस तरह से एक खास वर्ग या समुदाय के खिलाफ आवाहन किया गया, नरसंहार का आवाहन किया गया, उसके बावजूद कोई रिएक्शन नहीं आया सत्ता पक्ष की ओर से, कोई कार्रवाई नहीं हुई। छत्तीसगढ़ में ऐसा हुआ तो कार्रवाई हुई, क्योंकि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है और एक आप अलग अंदाज में जाकर गिरफ्तारी हुई। मध्य प्रदेश में जाकर कालीचरण की गिरफ्तारी हुई, जो कि भाजपा शासित प्रदेश है। लेकिन जब इस तरह की घटनाएं होती हैं और उसके बावजूद आप देखिए इस लेटर में, इस पत्र पर तेरह फैकल्टी मेंबर सहित आईआईएम अहमदाबाद और आईआईएम बेंगलुरु के एक सौ तिरासी छात्रों ने हस्ताक्षर किए हैं। यानी हमारी आज की जो पीढ़ी है, जो नौजवान है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के, बेंगलुरु के, अहमदाबाद के, उन सब ने मिलकर ये चिट्ठी पीएम को लिखी है और कहा है कि नफरत फैलाने वाले भाषण और अल्पसंख्यकों पर हमले का मुद्दा बहुत ही गंभीर है, इस पर प्रधानमंत्री को कुछ कहना चाहिए। ये चिट्ठी क्या है, इसकी लाइनें पहले मैं आपके समक्ष रखना चाहूंगी। देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी, हमारे देश में बढ़ती असहिष्णुता पर आपकी चुप्पी हम उन सभी के लिए बेहद निराशाजनक है जो देश के बहुसांस्कृतिक ताने बाने को महत्व देते हैं। प्रधानमंत्री जी, आपकी चुप्पी ने नफरत भरे भाषणों को प्रोत्साहित किया है और हमारे देश की एकता व अखंडता के लिए खतरा पैदा किया है। यानी प्रधानमंत्री की चुप्पी पर यह सवाल है कि उनकी जो चुप्पी है वो नफरत को बढ़ावा दे रहा है। चिट्ठी में आगे लिखा है, हम आपके नेतृत्व से हमारे दिलो दिमाग को एक राष्ट्र के रूप में तब्दील करने, हमारे लोगों के खिलाफ नफरत भड़काने से हमें दूर ले जाने का आग्रह करते हैं। हमारा मानना है कि कोई समाज क्रिएटिविटी, इनोवेशन और समृद्धि पर ध्यान केंद्रित कर सकता है या समाज खुद में विभाजन पैदा कर सकता है। अभी हमारे देश में डर की भावना है। हाल के दिनों में चर्च सहित पूजा स्थलों पर तोड़फोड़ की गई है। हमारे मुस्लिम भाइयों बहनों के खिलाफ हथियार उठाने का आह्वान किया गया है। ये सभी चीजें कानून के डर के बगैर की गई। संविधान ने लोगों को अपनी धार्मिक स्वतंत्रता का गरिमा के साथ बगैर भय और शर्म के आचरण करने का अधिकार दिया है। हम लोग एक ऐसे भारत का निर्माण करना चाहते हैं जो विश्व में समावेशिता और विविधता का एक उदाहरण बने और आप एक प्रधानमंत्री के तौर पर सही विकल्प चुनने की दिशा में देश को आगे ले जाएं। तो जिस तरह का विश्वास दिखा रहे हैं ये स्टूडेंट्स, ये युवा पीढ़ी, उसके फैकल्टी मेंबर्स आईआईएम के, उन लोगों ने हस्ताक्षर करके ये चिट्ठी, खुली चिट्ठी लिखी है और कहा है कि आपकी चुप्पी जो है वो घातक हो सकती है और हम एक ऐसे देश का निर्माण करना चाहते हैं जहां असहिष्णुता की कोई जगह ना हो, जहां पर द्वेष ना हो, जहां पर हिंसा ना हो, जहां हम जिस समरसता के लिए, सामाजिक समरसता के लिए हम जाने जाते हैं उसका स्थान हो। हम ऐसे देश का निर्माण नहीं करना चाहते जहां क्रिएटिविटी ना हो, इनोवेशन ना हो और धर्म के आधार पर विभाजन हो, जैसे बीते दिनों चर्च में दिखाई दिया, चर्चों पर हमले हुए, चाहे वो मध्य प्रदेश में हो, चाहे वो हरियाणा में हो, ईसा मसीह की मूर्ति तोड़ी गई, बच्चे अगर क्रिसमस मना रहे हैं तो वहां जाकर हनुमान चालीसा का पाठ कराया गया। तो इस तरह से लगातार जो घटनाएं सामने आ रही हैं, क्या हम एक ऐसे देश का निर्माण करना चाहते हैं जहाँ सुरक्षा सिर्फ एक खास वर्ग, खास समुदाय, खास धर्म को मिले और बाकी के धर्म के लोग असुरक्षित महसूस करें? भारत ऐसा कभी नहीं था, पहले कभी नहीं था, जहां की खाई इतनी गहरी हो चुकी थी कि एक दूसरे के सामने आने से लोग भय खाने लगे। लेकिन आज आप किसी भी धर्म के हों, आपको अपने धर्म की, अपने आप अपने ईश्वर की पूजा करने में आपको डर लगने लगा है कि कहीं कोई राम मंदिर का नाम लेकर, कहीं कोई भगवान राम का नाम लेकर आपकी राह में रोड़ा ना बन जाए, आपकी जान के लिए वो खतरा ना बन जाए। तो क्या हम ऐसे देश का निर्माण कर रहे हैं? ये एक, एक ये सोचने वाली बात है कि आईआईएम के स्टूडेंट्स, फैकल्टी मेंबर्स ने ये चिट्ठी लिखी है। नौ दिनों में ये दूसरी चिट्ठी है प्रधानमंत्री के नाम पर। और पहली चिट्ठी जो थी, जैसा मैंने आपको बताया कि पांच पूर्व सेना प्रमुख समेत सौ लोगों ने चिट्ठी लिखी थी और तब भी वो चिट्ठी राष्ट्रपति को भी सौंपी गई थी और वो चिट्ठी प्रधानमंत्री को भी लिखी गई थी और उसमें भी विरोध जताया गया था। मैं आपको बताना चाहूँगी कि पहले जो कार्यक्रम हुए haridwar में, जिस तरह से आयोजन किया गया, जिस तरह से आह्वान किया गया, उसके खिलाफ चिंता जाहिर करते हुए चिट्ठी लिखी गई थी कि ईसाई, दलित, सिख, ये सब जो अल्पसंख्यक है हमारे देश में, जब वोट का समय आता है, जब चुनाव का समय आता है तो दलित बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, आखिरी पायदान पर खड़ा व्यक्ति बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है और उसकी वोट के लिए आप दर दर फिरते हैं, आप रैलियां करते हैं, आप सब करते हैं। लेकिन आम दिनों में अगर देखा जाए तो ये लोग भयभीत महसूस करते हैं। तब भी प्रधानमंत्री ने चिट्ठी को लेकर कोई चिंता या देश में जो स्थितियां बन रही हैं उस पर कोई चिंता का इजहार नहीं किया। और अब ये दूसरी चिट्ठी जो आई है, मैं आपको एक और मसला बताना चाहूंगी कि Hate speech के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी डाली गई है और देश भर के मुसलमानों के खिलाफ जो अभद्र टिप्पणी की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं, सामाजिक धार्मिक संगठन है जमीयत उलमा ए हिंद और सामाजिक कार्यकर्ता सैयद महमूद असद मदनी ने ये याचिका दायर की है और सुप्रीम कोर्ट में दायर की है। कहा है कि वो असुरक्षित महसूस करते हैं, एक खास वर्ग जो है अब भारत में असुरक्षित महसूस करने लगा है। क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का छप्पन इंच का सीना ये, ये सुनिश्चित नहीं कर सकता कि देश में हर नागरिक सुरक्षित महसूस करे, देर का, देश का हर व्यक्ति सुख, सुखी महसूस करे, देश का हर नागरिक जो है एक दूसरे से मिलकर रहे और एक सौहार्द की स्थिति जो है देश में कायम हो। क्या प्रधानमंत्री अपना मौन तोड़ेंगे? क्या प्रधानमंत्री अपनी आवाज़ रखेंगे, अपना पक्ष रखेंगे, या सत्ता पक्ष के लोग जो बेबाकी से हर मुद्दे पर आके अपनी बात कह जाते हैं, प्रधानमंत्री की सुरक्षा में जो चूक का मामला आया तो सारे खड़े हो गए और आरोप लगाने लगे एक, अ, अ, पंजाब की सरकार के ऊपर। लेकिन ये जो मसला है जो पूरे देश को निरंतर लगातार कमज़ोर कर रहा है, हमारी छवि को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धूमिल कर रहा है, इसके लिए प्रधानमंत्री क्या करेंगे, ये सवाल है। अगर कोई ये आवाज़ प्रधानमंत्री तक पहुंचा सके, आप सब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें जो सत्ता पक्ष है उसकी तरफ से भी कुछ तो सुनने को मिले। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। फिलहाल आप मुझे दें इजाज़त। नमस्कार।